क्या आपका प्लांड पे मिली बाग का एटक हुआ या वाइट प्लाई का एफट दिख रहा है या बीफ लाई लीफ आप हो रहा है या लीफ माइनर हो रहा है स्टेब बोरर दिख रहा है तो आपका वीडियो आज का वीडियो आपके लिए है आज मैं इसका complete solution लेके आया हूँ, आज हम discuss करेंगे सिंजेंटे company का 11 के बारे में मेरा क्रिशक बंधू और gardener को मेरा प्रणाम, तो मैं हूँ शायन और आप देख रहे हैं भरुसा भूमी, your plant, our responsibility तो चलिए, हम पहले जान लेते हैं, इसका technical नाम क्या है, doses क्या है, और इसका mode of action क्या देखता है तो इसका technical नाम जो है, ओ है, thyomethexum, ओके, और इसका doses मैं बाद में बता रहा हूँ, और इसका mode of action, यह है soil systemic insecticide, और इसको trans systemic भी कहता है, ठीक है, इसका कहया होता है, पत्तो का उपर से नीचे तक आता है, और इसका action rate जो है, और day से count होता है, तो 15 days के आसपास इसका action rate है तो हम जान लेते हैं आज, कौन से कौन से फसलों पे यह हम यूज कर सकते हैं, और कौन से कौन से फूलों पे यह हम यूज कर सकते हैं, तो पहले फूलों को मैं बता रहा हूँ, आप हिबिसकस के यूज कर सकते हैं, मेरी गोल्ड पे भी आप यूज कर सकते हैं, रोस मार देता है 15 दिन तक इसको एक्षिन रहता है और पॉद्वकर अच्छा है इसमें ठीक है तो और हम जान लेते हैं कनकन से सुबजी पर हम यूज कर सकते हैं तो टमेटा हो गया खीरा हो गया बेंडी बेगन बीन मुंपली आक धान गोबी सबजी बीन करपास लौकी अब हर ए जानते हैं मेरे हर एक वीडियो पे कंप्लीट पिक्चर के साथ मैं डिसकास करता हूँ देखिए नॉर्मल जो आप घर में थोड़ा बहुत खेदी बगर्या करते हैं तो उसमें दो समझण आए तो बहुत अच्छा है एक है कोई भी एक फंगी साइड और है जो यह ज चाइनलिशैड संकोरो मेरे चाहिए देखिया उसको कुछ भी समझ ना आए तो कुछको कॉमेंट कीज है Instagram, Facebook पीछ, हर एक जगह में मैं हूँ, आप बेजी जग कमेंट कीजिए, पूछिए जानिए, तो अब हम दिखाएंगे आपको कौन से कौन से इंसेक्ट पर एक काम करता है, वी पिक्चर देखिए ये है, वाइट फ्लाइ, इसमें बहुत अच्छा इसका रेजल्ड आता है, ठ साथ, जो एक लिव आप होता है, यह है थ्रिप्स, थ्रिप्स में भी यह बहुत अच्छे कम करता है, बहुत ही अच्छा कम करता है, और भी हम देखेंगे, यह है नॉर्मल जो फ्लाइ, यह भी इसमें बहुत अच्छा करता है, एक तरह पर कम, ठीक है, और भी हम बहुत सार तो उनके दिखाएंगे आपको देखिए ए जो है स्टेम बोरा कि अपकर जो रूट का उपर से जो तो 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 जल जाता है तो इसको कहते हैं स्टेम बोरा और यह जो सिस्टेमिक इंसेक्टिशाइड है तो यह पोदों के अंदर से जा काम करता है तो इसमें क्या होता है जो अंदर से एक प्लांट पे एक प्रोटेक्शन मिलता है तो और भी हम बहुत सारे आपको तस्वित दिखाएंगे जिसमें मैं देखा यह है लीब और अलीबाब जो होता है ना पत्ति ही आप जब देख रहें कुछ इंसेक्ट के बजाए से यह लो हो रहा है तो उसमें भी आप यूजे दिखें ये बहुत सारे मैं मैं इंसेक्ट का तश्बिर दिया जैके मिलीबाग है त्रिप से एफिट है वाइट प्लाई है तो इसमें सारे में आप यूज कर सकता है ठीक है आप देखिए इसको पहर से नहीं और यूज कीजिए क्योंकि किसी के बात से आप कुछ पेस्टिसाइट या इन्सेक्टिसाइट यूज करें तो उसमें बहुत दिक्कत होता है आप चान की ही यूज़ करें, तो ही आच्छा है, तो मेरे आप जो देखा रहा हूँ पैकेट, यह है पांच गराम का पैकेट, इसका बहुत बड़ा, एक केजी साइच तक भी मिलता है, ठीक है, तो आप यह ओनलाइन, अबलाइन, दोनों जगा से खरीच सकते हैं, किसी को यह रख चाहिए, तो हमारे साथ भी कॉंटक कर सकते हैं, आम इसको आपको होम डेलिबरी प्रोड़ाइट करें, क्या होता है, आप एक दो प्रोड़क्ट और करेंगी, तो आपको बहुत बहुत ज्यादा प्राइस परेगा, ठीक है, आप यह पांच पैकेट, और दूसरा कोई प्र फर्चाहने, यह पूर्चाहले करें, तो क्या होता है, एक देलिबरी चार्च सेंब रहते हैं, आपको बहुत सरे मिलते हैं, हम गरैंटी इट है, मार्केट से außerस्ते में हम प्रवाइड करते हैं, यह हमारे गरैंटी है, यह आप हमारे साथ भी कर सकते हैं, तो कोई भी कीजिए ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो पाने के लिए तो अब सबको थैंक्स फॉर वाचिंग और सब्सक्राइब दो बटन एंड क्लिक बेल आइकन बाइबाइ